नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम इस वीडियो में 2023 के अप्रैल के महीने में धनु राशि को क्या राशिफल मिलेगा इसके बारे में जानेंगे। सामान्य ज्ञान। धनु राशि बारह राशियों में से नौवीं राशि है। इसका प्रतीक धनुष लिए मनुष्य और आधे घोड़े के समान होता है। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति ग्रह होता है। धनु राशि वाले जातकों पर गुरु का प्रभाव होता है, इसलिए ये बुद्धिमान, प्रतिभाशाली और विवेकी होते हैं। धनु राशि के लोग ज्ञान के खोज में रहने वाले व्यक्ति हैं। ये लोग दूसरों को ज्ञान देने वाले और दूसरों की बातों को ध्यान से सुनने वाले भी होते हैं। ज्ञान के लिए यात्रा करना इनको पसंद होता है। ये लोग साहसी और मेहनती होते हैं। ये हार मानने वालों में से नहीं होते हैं। सफलता के लिए पूरा जी जान लगा देते हैं। ये लोग मस्ती करने वाले भी होते हैं। मासिक राशिफल 2023 के अनुसार धनु राशि वाले जातकों को यह महीना वित्तीय मामलों में व करियर के मामले में बेहतर रहेगा। तीसरे भाव में शनि की उपस्थिति के चलते जातक को आर्थिक रूप से धन लाभ होता रहेगा। वहीं महीने के अंत में जातक को करियर, आर्थिक विकास में और भी ज़्यादा लाभ मिलेगा। शनि तीसरे भाव में स्थित है, जिसके चलते जातक को काम के सिलसिले में विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है और यह मौका जातकों के लिए करियर में बेहद लाभदायक साबित होगा। जो जातक व्यवसाय में है उनके लिए भी यह महीना काफ़ी मुनाफा कमाने वाला रहेगा। अप्रैल का यह महीना आपके जीवन के लिए कैसा रहेगा और परिवार, करियर, स्वास्थ्य, प्रेम आदि के क्षेत्र में आपको कैसा फल मिलेगा, यह जानने के लिए राशिफल को विस्तार से सुने। कार्य क्षेत्र। धनु राशि जातकों को इस महीने करियर के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। इस दौरान करियर के क्षेत्र में आपको अपने साथियों का सहयोग मिलेगा और अपने साथ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपके काम से आपको काफ़ी सहारा भी मिलेगा। आप अपने शनि आपकी चंद्र राशि के संबंध में से तीसरे भाव में स्थित है, जिसके चलते आपको नौकरी के सिलसिले में विदेश जाने का अवसर मिलेगा। मंगल पंचम भाव के स्वामी के रूप में सप्तम भाव में स्थित है, जिसके चलते जातक को अपेक्षा अनुसार नौकरी के अवसर प्राप्त होंगे। जो जातक विदेश में नौकरी करने का पर विचार कर रहे हैं उनके लिए भी यह महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है। वहीं जो जातक अपने व्यापार कर रहे हैं उन्हें महीने के दौरान व्यापार में अच्छा रिटर्न्स मिलेगा। बृहस्पति की कृपा से जातक अपने क्षेत्र में अच्छा परिणाम प्राप्त करेंगे। आर्थिक जीवन।
वित्तीय मामलों में धनु राशि के जातकों को यह महीना अपेक्षा अनुसार सफल रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। दूसरे भाव का स्वामी शनि तीसरे भाव में स्थित है, जो आपके लिए बेहद अनुकूल परिणाम देगा। वहीं बृहस्पति भी पंचम भाव में स्थित है। ऐसे में इस माह धन का प्रवाह रहेगा। आप नई चीज़ों में निवेश भी कर सकते हैं, जो भविष्य में आपकी मदद करेगी। इसके अलावा कमाई का नया शोध आने का भी संकेत है। अगर आपने शेयर में पैसे लगाए हैं तो आपको ठीक-ठाक रिटर्न्स मिलेगा। कुल मिलाकर यह महीना जातक को अच्छा लाभ कमाने का मौका देगा। स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के मामले में धनु राशि के जातकों को यह महीना आशाजनक रहेगा। आप स्वास्थ्य से जुड़े परेशानियों से खुद को मुक्त पाएंगे, लेकिन आपको पौष्टिक आहार का सेवन, नियमित रूप से व्यायाम और हर संभव तरीके से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है। तीसरे भाव में शनि की स्थिति से आप शारीरिक और मानसिक आराम प्राप्त करेंगे। आपके ताकत में वृद्धि आएगी और उसी के कारण आपका मन काम में लगेगा। इस महीने गुरु मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और पंचम भाव में स्थित होकर चंद्र राशि पर दृष्टि डालेंगे, जिसके चलते जातक अपने स्वास्थ्य का भरपूर ध्यान रखेंगे। प्रेम व वैवाहिक जीवन। धनु राशि के जातकों को इस महीने की पंद्रह तारीख के बाद प्रेम व वैवाहिक जीवन में अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकेंगे। यदि आप शादी का विचार कर रहे हैं तो यह महीना अंत तक शादी के योग बना रहा है। ऐसे में यह समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। शुभ ग्रह बृहस्पति पंचम भाव में है। ऐसे में शादी के लिए यह समय बेहद अनुकूल है। महीने की शुरुआत में कुछ चीजें आपको प्रभावित कर सकती है, क्योंकि चंद्र राशि के संबंध में राहु पंचम भाव में स्थित है, जिसके चलते वैवाहिक जीवन में आपको नकारात्मक चीजों का सामना करना पड़ेगा। पार्टनर से थोड़ी-थोड़ी बातों पर मतभेद हो सकता है। अगर इन छोटी-मोटी बातों को नज़रअंदाज नहीं किया जाए तो यह बड़ा विवाद पैदा कर सकता है। ऐसे में रिश्तों को बरकरार रखने के लिए संयम रखने की बेहद ज़रूरत है, वरना यह चीज़ें बिगड़ भी सकती है। लेकिन महीने के अंत में आप इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाएंगे। पारिवारिक जीवन। पारिवारिक जीवन में इस राशि के जातकों को अच्छे परिणाम मिलेंगे। महीने के अंत में बृहस्पति पंचम भाव में गोचर करेंगे और चंद्र राशि पर दृष्टि डालेंगे, जिसके चलते जातक को पारिवारिक जीवन में सुख प्राप्ति होगी। वहीं बृहस्पति की स्थिति भी अनुकूल है, जिसके चलते जातक के पारिवारिक जीवन शांतिपूर्ण माहौल कायम रहेगा। परिवार के सदस्यों के बीच अच्छा समय के चलते रिश्तों में मधुरता आएगी। पंचम भाव में बृहस्पति की स्थिति के चलते जातक को सकारात्मक ऊर्जा महसूस होगी और परिवार के सदस्यों के बीच खुशी का माहौल जातक महसूस करेगा।
जिसके स्वरूप तन मन को शांति मिलेगी। उपाय के तौर पर गुरुवार के दिन दिव्यांगों को भोजन कराएं। ओम गुरुवे नमः का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। राहु ग्रह की स्थिति को सुधारने के लिए मंगलवार के दिन हवन यज्ञ करें।